एक बार फिर से आप सबका स्वागत है SINGH AUTO ZONE के नए एपिसोड में। दोस्तों, जहां पिछला अपडेट Tata motors से जुड़ा था, एक बैड न्यूज़ थी, बुरी न्यूज़ थी कि दिल्ली गवर्नमेंट ने, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने नेक्सन लेवी को उनकी जो सब्सिडी स्कीम है उससे बाहर कर दिया गया है। लेकिन ये अपडेट Tata motors से ही जुड़ा है और ये एक बहुत अच्छी खबर है, एक गुड न्यूज़ है। बल्कि एक नहीं, तीन तीन यहाँ पर गुड न्यूज़ Tata motors से जुड़ी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जहाँ एक बुरी खबर थी, वहाँ तीन अच्छी खबर मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रहा हूं। दोस्तों, बताने की जरूरत नहीं कि भारत में electric vehicle को बढ़ावा देने के लिए सबसे ज़्यादा सीरियसनेस है वो Tata motors की है और ऑलरेडी टिगोर और नेक्सन electric को लॉन्च किया जा चुका है। इस साल अल्ट्रोज को लॉन्च करना है, अगले साल H B X micro S U V electric को लॉन्च करने की प्लानिंग है और 2023 तक जितना भी इनका पोर्टफोलियो है सभी को वो electric को मार्केट में उतारने की प्लानिंग रखता है। लेकिन भारत में एक पॉइंट ऐसा है जो मुझे लगता है कि अभी भी जो इंटरेस्टेड बायर्स हैं, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स खरीदना चाहते हैं, वो कहीं ना कहीं झिझक रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लेने के लिए। और वो रीज़न है electric vehicle चार्जिंग स्टेशन का बहुत कम तादाद में अभी भी बहुत कम भारत में दिखाई देते हैं। जो ईवी इंफ्रा है वो सफिशिएंट नहीं है। इसी बात को समझते हुए, इशू को समझते हुए Tata motors इस स्पेशली इस पॉइंट पर बहुत अच्छे से काम कर रहा है। तो दोस्तों, पहला गुड न्यूज़ ये है कि Tata motors ऑलरेडी पूरे India में 355, 355 चार्जिंग स्टेशन सेटअप कर चुका है, जो कि ओवरऑल मिक्स है। इनमें एसी चार्जर भी है, डीसी फास्ट चार्जर्स भी हैं। इसके अलावा जो इनके कई डीलरशिप है Tata motors के, वहाँ पर डीसी फास्ट चार्जर सेटअप किए जा चुके हैं। और जो इनका ओवरऑल जो एक्सपेंशन प्लान है कि 2022 तक ये 350, बिल्कुल 350 चार्जिंग स्टेशन पैन India लगाने की प्लानिंग कर रहे हैं कि टोटल तकरीबन 700 चार्जिंग स्टेशन 2022 तक Tata motors ही अकेले अपने लेवल पर सेटअप कर चुका होगा। जो सेकंड गुड न्यूज़ है वो है कि एज पर जो उनका जो एक्सपेंशन प्लान है Tata motors को स्पेशली electric vehicle सेगमेंट को लेकर, uh, इनका प्रोसेस चल रहा है, जो इवैल्यूएशन चल रही है कई global electric vehicle motor manufacturers के साथ, उनके साथ पार्टनरशिप कर कर भारत में इन मोटर्स को बनाया जाएगा। और तीसरा गुड न्यूज़ ये है कि सेम जैसे electric vehicle motors को भारत में बनाने की प्लानिंग है पार्टनरशिप के द्वारा, वैसे ही जो मेन कंपोनेंट है आज भी जो 40 टू 45% जो वैल्यू रहती है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में, वो है इनकी लिथियम आयन बैटरीज। तो ऐसे ही कई कंपनीज के साथ इनका बातचीत चल रही है, इनके साथ मिलकर पार्टनरशिप में टाटा ग्रुप भारत में लिथियम आयन बैटरीज का प्लांट सेटअप करना चाहता है। तो दोस्तों, अगर ये सेकंड और थर्ड अपडेट है जो EV मोटर का और लिथियम आयन बैटरीज का, अगर वाकई इसी साल इस पर, अ, काम शुरू हो जाता है, ये कंप्लीट होता है प्रोसेस, तो मेरा मानना है कि बिल्कुल अगले साल तक 2022 तक जो ओवरऑल कॉस्ट है Tata motors की, जो electric vehicle की कॉस्ट है, उसमें काफ़ी कमी आ जाएगी। तो ऐसा दोस्तों आज का ओवरऑल अपडेट, पूरे तीन गुड न्यूज़ आपके साथ शेयर की है। आपका क्या कहना है तीनों कमेंट पर, कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर अपने जो सुझाव है शेयर कीजिएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।